ओके ट्रेडर्स, इस वीडियो में बात करने वाले हैं about Nifty and bank Nifty analysis. साथ में हम लोग कवर करने वाले हैं फाइनेंशियल सर्विस की आज का हम लोग का सेटअप वगैरह क्या रहने वाला है, कैसे हम प्लान कर सकते हैं। तो देखिए बहुत ही सिंपल वे में हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हमको यहाँ पर क्या करना है ये देखना है कि हम अप ट्रेंड के अंदर है कि हमारा मार्केट अभी तक कितना रिट्रेसमेंट किया हुआ है। तो यहाँ पर देखिए मार्केट ने आज क्या किया, इस लेवल्स के आसपास ओपनिंग किया, थोड़ा बहुत रिट्रेसमेंट किया हुआ है। अब कहीं ना कहीं इसी जोन के अंदर ही मार्केट ट्रेड कर रहा है। और अगर लेट से अगर हम कंसीडर करते हैं बॉटम से लेकर टॉप तक फिबोनाची लगाने के बाद मार्केट 23.6% पे भी नहीं आया, उसके पहले घूमने की कोशिश कर रहा है, तो कहीं ना कहीं यहाँ पर सेलिंग की जा रही है रिटेल ट्रेडर्स के द्वारा, तभी हमको यहाँ पर ऐसा मोमेंटम देखने के लिए मिल रहा है। तो हमको यहाँ पर क्या प्लान करना है, देखो जब हमको बाय प्लान करना होता है ना तो एक अच्छे लेवल्स के आसपास हम प्लान करेंगे। तो जैसे कि ये हो गया कि चलो अच्छा मार्केट ने मोमेंटम दिखाया, 23.6% के आसपास आया, यहाँ पर डबल बॉटम पैटर्न, आपका हेड एंड शोल्डर पैटर्न बन गया, एंगल बन गया, कुछ बन रहा है यहाँ पर, तो उसके बाद हम कंसीडर करेंगे। तो this will be the first zone for buying which is somewhere around 42,550। Next जो आके निकलता है वो ये जोन, देखिए यहाँ पर जो है ना 23.6% अलोन रीजन बैठता है जहाँ पर हम कंसीडर कर सकते हैं बाय करने के लिए। इसके अलावा और कोई यहाँ पर एक्सट्रीम रीजन नहीं, क्योंकि ना यहाँ पर सपोर्ट है ना कुछ नहीं है। ओके, तो मार्केट को या तो अगर यहाँ से थोड़ा और ऊपर की तरफ जाता है तो हम लोग यहाँ से लेके फिर वहाँ तक लगाएंगे। हो सकता है कि ये जो फिबोनाची इस लेवल्स के आसपास आ जाए तो फिर हम लोग के दो रीजंस बन जाएंगे, एक सपोर्ट बन जाएगा और दूसरा 23.6% एज ऑफ now वो नहीं चल रहा है। ठीक है, अब अगर हम बात करें कि नेक्स्ट इसका सपोर्ट कहाँ के बैठता है, नेक्स्ट सपोर्ट इसका बैठता है ट्रेडर्स वो इस लेवल्स के आसपास बैठता है 38.2%। देखो मार्केट बहुत तगड़े लेवल्स पे ऊपर चल रहा है और मेरा bank Nifty पर्सनली होल्ड भी है। ठीक है, इसको हम लोग बाद में देखते हैं। अब देखो नेक्स्ट जो अपना सपोर्ट बैठता है वो 38.2%। अब देखो यहाँ पर क्या है, 38.2% के साथ साथ यहाँ पर हम ध्यान से देखते हैं, थोड़ा सा मैं इसको जूम आउट करता हूँ तो यहाँ पर देखिए कैसा बैठ रहा है, ये ये रिजेक्शन लेवल था, ये रिजेक्शन लेवल था, अब ये एक्ट कर सकता है सपोर्ट की तरह। ओके, तो यहाँ पर ये कौन सा लेवल निकल के आता है, ये निकल के आता है forty two thousand, forty two thousand four thirty के आसपास। ठीक है, फोर्टी टू फोर थर्टी के आसपास ये हम लोग का सेकंड लेवल निकल के आता है। ये लेवल, ये लेवल, थर्ड ये भी लेवल कंसीडर कर सकते हो 50% के आसपास है, क्योंकि ये रिजेक्शन है। This can act as an support और 50% का सपोर्ट बैठता है 42,345 के आसपास। ये हो जाएगा अपना थर्ड लेवल जहां पर हम प्लान कर सकते हैं। ध्यान रखिएगा, लेट्स से मार्केट यहाँ से नीचे आ जाता है, यहाँ पर कुछ भी नहीं बनाता है तो उसको अवॉइड करो, रैंडमली बाय नहीं करना है। लेट्स से फिर यहाँ आता है और यहाँ पर डबल बॉटम पैटर्न बनाते हैं तो कंसीडर कर सकते हो, आपके पास दो रीजंस ऑलरेडी यहाँ पर वैलिड है। यहाँ पर भी नहीं रुका, यहाँ पर भी नहीं रुका, यहाँ आया तो बहुत ज़्यादा हाई चांस है कि 50% एक तो सपोर्ट की तरह एक्ट किया है, जो पुराना रेजिस्टेंस था that will act as an support, साथ में ही 50% के आसपास जो हम लोग रुकेंगे तो हाई प्रोबेबिलिटी मार्केट आपको एक अच्छा खासा रिट्रेसमेंट करते हुए ऊपर की तरफ दिखा सकता है। ये हो गया हमारे क्या, ये हो गया हमारे तीनों बाइंग वाले जोन। ठीक है, यहाँ पर हमको बाय प्लान करना है, सेलिंग प्लान मत करना।
ये जो आपको मोमेंटम दिख रही है ना अभी, ये थोड़ा बहुत रिट्रेसमेंट छोटे टाइम फ्रेम पे दिखाता हूँ आपको, मैं समझाता हूँ। देखो क्यों ऐसा मार्केट बिहेव करता है, वो समझना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखो यहाँ पर क्या हो रहा है, मार्केट गैप अप खुला, सेलिंग करना स्टार्ट किया, यहाँ पर कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत एंगल बना, रिटेलर्स ने सेल करना स्टार्ट किया, ये मार्केट पूरा अगेंस्ट में ऊपर की तरफ जा रहा है। ये क्यों होता है ऐसा? एक तो डिमांड बहुत अच्छी है मार्केट में, साथ में इतना मोमेंटम फास्ट इसलिए हो रहा है क्योंकि हर टाइम रिटेलर्स जब थिंकिंग करता है कि बेचो बेचो, ऊपर आ चुके, ऊपर आ चुके और ऊपर आ चुके, कहाँ ऊपर आ चुके वो भी मैं आपको बताता हूँ। देखो ऑलमोस्ट हम लोग एक रिजेक्शन लेवल्स के आसपास, ये आपको दिख रहा है। तो हमारी थिंकिंग जो है ना ऐसा रैंडमली, अब मैं आपको सिंपलेस्ट वे बताता हूँ कि जब हमको सेलिंग, जब ऐसा मोमेंटम करता है मार्केट तो हमको सेलिंग कहाँ करनी होती है। तो देखो जब भी ऐसा मार्केट चलता है ना तो ये ऊपर की तरफ जा रहा है, डिमांड है मार्केट में, कभी भी ऐसा ऊपर की तरफ ट्राई मत करो सेल करने के लिए। अगर आपको सेलिंग करना है मार्केट में तो आप मार्केट का नीचे आने का इंतजार कीजिए। नीचे मतलब कहाँ, कौन से लेवल्स पे, देखो ये यहाँ से ये बॉटम बना, फिर रिटेस्ट किया यहाँ पर, और फिर यहाँ पर देखो अब इस लेवल्स के आसपास। अब देखो मार्केट अगर लेट्स से, अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, ये जो लेवल आके निकल के रुकता है, कौन सा लेवल निकल के आता है, 42,250, ठीक है। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए ट्रेडर्स, कैसे देखो एक साथ कैसा कोरिलेट करता है मार्केट, वो मैं आपको समझाता हूँ। 23 पे नहीं रुका, 38 पे नहीं रुका, 50 पे नहीं रुका, 618 लेवल्स के आसपास, मतलब मार्केट कहीं ना कहीं यहाँ इस लेवल्स पे 618 लेवल्स को भी उसने ब्रेक कर दिया, कहीं ना कहीं उसने अपना ट्रेंड चेंज कर दिया, साथ में यहाँ पर ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन दे दिया। तो ये जोन हो जाएगा परफेक्ट आपको सेल करने के लिए, ना कि हम इस लेवल्स पे ट्राई करें, इस लेवल्स के आसपास ट्राई करें सेल करने के लिए। मार्केट को कभी भी प्रूव करने दो कि हाँ बॉस मैं नीचे जा रहा हूँ, रिट्रेसमेंट करेंगे, उसके बाद हम सेलिंग का प्लान करेंगे। तो सेलिंग के लिए जो है जब तक 42,250 मार्केट को कितना भी ऊपर जाने दो, क्योंकि ये ट्रेंड लाइन तो इतना ज़्यादा एक्सटेंड नहीं होगा, होगा भी तो थोड़ा एक्सटेंड होगा, 50-60 पॉइंट का ज़्यादा फर्क नहीं पड़ने वाला है। तो as of now current market के हिसाब से 42,250 के नीचे क्लोजिंग देगा तो हमको सेलिंग के लिए प्लान करना है, नहीं तो जब भी डिप लगता है बाय ऑन डिप करो, बाय ऑन डिप करना है अपने को। अब देखिए ट्रेडर्स, निफ्टी में यहाँ पर एक रिजेक्शन लेवल था, ठीक है, जहां आपको मार्केट क्रॉस नहीं कर पा रहा था, यहाँ रिजेक्शन, यहाँ रिजेक्शन, यहाँ देखो मार्केट ने स्ट्रगल किया। अब देखो इसी को उसने ब्रेकआउट किया है, ब्रेकआउट के बाद इसी लेवल्स के आसपास आया और देखो कैसे डिमांड क्रिएट हुआ है। जो पहले सेलर्स थे वही अभी बाइंग के हिसाब से यहाँ पर एक्ट कर रहे हैं हमारे। देखिए इसको हम लोग लेके आते हैं यहाँ पर, देखिए डॉट ऑलमोस्ट जहां पर रिजेक्शन फेस हो रहा था एग्जैक्टली उसी लेवल्स के आसपास हमको यहाँ पर क्या दिख रहा है, उसी लेवल्स के आसपास हमको यहाँ पर अब बाइंग की तरह दिख रहा है। तो ऐसे प्राइस एक्शन सिंपल वे में काम करता है। तो सेम चीज़ हमको bank nifty के ऊपर भी अप्लाई करनी है। जब वो घूम के आएगा तो वहाँ पर डबल बॉटम पैटर्न एंगल कुछ ऐसा बनता है तो आपको प्लान करना होता है। अब यहाँ पर निफ्टी की अगर हम बात करें कि निफ्टी का कैसा करना है, एक्चुअली ये बहुत अच्छा लेवल था जो हमसे थोड़ा बहुत मिस आउट हो चुका है, बट ठीक है, फिर भी हम लोग बड़े टाइम फ्रेम पे चलते हैं और कोई अपॉर्चुनिटी यहाँ पर बनेगी तो हम यहाँ पर प्लान कर सकते हैं। देखिए एक तो अपना 23.6 परसेंट के आसपास हम यहाँ देख सकते हैं, डिमांड जोन है इस लेवल्स के आसपास। दूसरा लेट से 38.2 परसेंट के आसपास, तो देखो ये जो छोटे छोटे रिजेक्शंस थे, ये ये वाले आपको जो दिख रहे होंगे, ये 38.2 परसेंट के आते हैं, तो इस लेवल्स के आसपास प्लान कर सकते हो। मैं यहाँ पर आप लोगों के लिए लेवल भी लिख देता हूँ 17,715, ये हो जाएगा 23.6 परसेंट, और ये आता है हमारा सेवनटीन थाउजेंड सिक्स एटी, ये हो जाएगा हमारा सेकंड डिमांड जोन, जहाँ पर ये छोटे छोटे रिजेक्शंस हैं और twenty thirty point two percent के लेवल आके बैठते हैं। लास्ट जो आपका यहाँ पर उम्मीद लगा के रख सकते हैं हम लोग, वो रख सकते हैं सेवनटीन थाउजेंड सिक्स सिक्सटी के आसपास, जो कि फिफ्टी परसेंट के आसपास आता है। लेट्स से कि अगर मार्केट हमारा काफ़ी अच्छा नीचे आता है तो उस केस में हम क्या करेंगे, उस केस में हम अपना ऐसा ट्रेंड लाइन ड्रॉ करके बैठेंगे, क्योंकि ये जो है हमारी आखिरी उम्मीद है। ओके, इसको अगर उसने ब्रेक कर दिया तो फिर आपको निफ्टी थोड़ा बहुत नीचे जाते हुए दिखा सकता है। तो 17,660 इसके नीचे क्लोजिंग देना स्टार्ट कर दिया, पाँच मिनट के चार्ट पे यहाँ पर आपको क्लोजिंग दिख गया इस लेवल्स पे, तो आपको निफ्टी थोड़ा बहुत नीचे के लेवल्स पे जाते हुए दिखा सकता है। जो यहाँ का बॉटम बना हुआ है ट्वेंटी फर्स्ट का, वो आपको टेस्ट करते हुए दिखा सकता है। तो लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट, चाहे निफ्टी हो चाहे bank nifty हो, हमको बाइंग के हिसाब से देखना है आज के दिन पे। सेलिंग मत कीजिएगा ऊपर के लेवल से, मार्केट को प्रूव करने दो, टूटेगा उसके बाद हम सेलिंग प्लान करेंगे। जैसे ही डिप लगता है तो आपको बाय का प्लान करना, बाय का रैंडमली प्लान मत करना कि हाँ चलो थोड़ा बहुत अब यहाँ से डिप आ गया तो मैं यहाँ पर बाय प्लान करता हूँ, नहीं। एंगल देखिए, बॉटम देखिए, डबल बॉटम पैटर्न देखिए, कुछ हेड एंड शोल्डर पैटर्न बनता है, मल्टीपल रीजंस वाले में बहुत सारे वीडियोस बनाए, आपको वो फोकस करते हुए काम करना है। अब लास्ट जिसकी आज एक्सपायरी है उसके बारे में बात करते हैं, फाइनेंशियल निफ्टी के बारे में। अब देखिए ट्रेडर्स, यहाँ पर अगर मैं फाइनेंशियल निफ्टी की बात करूं तो फाइनेंशियल निफ्टी यहाँ पर क्या कर रहा है, फाइनेंशियल निफ्टी यहाँ पर आपका देखो सपोर्ट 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 और कहीं ना कहीं इस लेवल्स पे सपोर्ट लेते हुए ऊपर की तरफ मोमेंटम कर रहा है। यहाँ पर हम दो चीज़ें करेंगे, एक बाय वाला लेवल मार्क करके रखेंगे, एक सेलिंग वाला। Now let's say कि अच्छा खासा ट्रेंड लाइन आ चुका है, इन केस यहाँ से नीचे की तरफ आता है तो क्या इस ब्रेकडाउन के ऊपर शॉर्ट करेंगे? नहीं ट्रेडर्स, देखो ये जो ट्रेंड लाइन है ना, ये बहुत ज़्यादा स्ट्रेच हो चुकी है। इसका जो वैलिड हो जा, इस, इसको अगर हम कंसीडर करें कि वैलिड वे में अगर इसको परफॉर्म करना होता तो कहीं ना कहीं इसको यहाँ से ब्रेकडाउन देते हुए नीचे की तरफ आना था, बट यहाँ पर कहीं ना कहीं उसने डिमांड करते हुए दिखाया है और मार्केट ऊपर की तरफ चल रहा है। Overall Nifty and bank Nifty ऊपर की तरफ जा रहा है, तो इस ट्रेंड लाइन की अब इतनी ज़्यादा वैल्यू नहीं है। इनफैक्ट अगर ये ऐसा ब्रेकडाउन दिखाता भी है तो हमारा 23.6% एकदम नियर बाय, तो वो हमारे लिए परफेक्ट एक ट्रैप वाला एंट्री बन जाएगा। इस लेवल्स के आसपास थोड़े भी ऐसे ग्रीन कैंडल बनने स्टार्ट हो जाते हैं तो we can consider with small stop loss, 30 points के आसपास का स्टॉप लॉस, मिनिमम टारगेट अपना डे हाई का हम प्लान कर सकते हैं। तो एक पॉइंट ऐसा ध्यान रखना कि ब्रेकडाउन आता है तो this will be a trap buy, यहाँ पर आप छोटे स्टॉप लॉस के साथ प्लान कर सकते हो अपसाइड जाने के लिए। दूसरा बाइंग वाला लेवल कहाँ आके निकलता है, 38.2% में कंसीडर कर सकते हैं, नहीं 38.2% पे कुछ भी नहीं बैठता है, सिर्फ यहाँ पर लेवल आके बैठता है, तो इसको कंसीडर मत करना। जो सेकंड बेस्ट लेवल निकल के आता है वो 50% के आसपास, जहाँ पर ये डिमांड बैठती है, जो कि लेवल आता है अपना 18,845 के आसपास, ठीक है। मार्केट नीचे की तरफ आया, इस लेवल्स पे ऑलमोस्ट अब 19,000 के आसपास चल रहा है, नीचे की तरफ आता है तो ये लेवल पे आप फोकस कर सकते हो फॉर मेजर बाइंग, अच्छी क्वांटिटी में बाय। 40 पॉइंट्स के आसपास का आपका स्टॉप लॉस होगा, यहाँ पर आराम से हम लोग one ratio two, one ratio three के आसपास प्लान कर सकते हैं। सेलिंग कहाँ करना है, तो देखो ये जो है ना, ये ये है आखिरी उम्मीद। अगर लेट से मार्केट यहाँ से गिर रहा है और मार्केट कंटिन्यूस प्रूव कर रहा है कि हाँ नीचे की तरफ जाना है, नीचे की तरफ जाना है, और 50% को भी वो रोक नहीं पा रहा है, इतने सपोर्ट लेवल्स 50% का लेवल देखने के बावजूद भी, तो ये हो जाएगा हमारे ट्रिगर पॉइंट कहीं ना कहीं। फिर हम लोग जो 18,445 मतलब 18,820 के नीचे के आसपास आया तो ये हो जाएगा हमारे कंफर्मेशन कि हाँ बॉस अब ये मार्केट इतना नहीं चलने वाला है, हम रिट्रेसमेंट्स के आसपास sell on rise, sell on rise, sell on rise plan करते हुए इसको प्लान करेंगे आज का दिन। जिस हिसाब से ऊपर के लेवल्स पे, अभी आप लोग सोच रहे होंगे सर ये तो बहुत ऊपर के लेवल्स पे, आप इतने नीचे के लेवल्स पे क्यों बाय बोल रहे हो, मैं यहाँ पर क्या करूँ। देखो ये आपको बहुत इंपॉर्टेंटली समझना पड़ेगा। अब मैं आपको एक चीज़ बहुत डिटेल में समझाता हूँ, थोड़ा सा ध्यान से सुनिएगा, समझिएगा इस पॉइंट पे। अब देखिए ट्रेडर्स, यहाँ पर आपको दिख रहा है 55,000 के आसपास, ये आई थिंक क्या मेरा ये पुराना सिस्टम हाँ लॉगिन हो चुका है, आई डोंट नो ये वाइट क्यों ऐसा आ रहा है, अजीबो गरीब। अच्छा चार्ट्स वगैरह मैंने ओपन नहीं किया। ओके देखो ये ट्रेड आपको मैंने कल भी दिखाया था, जो मेरा एवरेज कॉस्ट था 42,375 के आसपास। अब देखो मेरा यहाँ पर 55,000 के आसपास प्रॉफिट चल रहा है, मैंने अभी तक बुक नहीं किया, ट्रेल आते जा रहा है, मैं ट्रेल करते जा रहा हूँ यहाँ पर। ओके हमारा मंथली गोल कब का पूरा हो चुका है। चलो अब मैं यहाँ पर ये आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि यहाँ पर मार्केट ने एक अच्छा मोमेंटम ऑलरेडी इस लेवल्स के आसपास दिया हुआ है। यहाँ पर फ्रेश बाइंग करना, यहाँ पर आप समझ पा रहे हो ना ट्रेडर्स की इतना आप देखो, मैं सिर्फ ऐसा तो नहीं कि सिर्फ मैं प्रॉफिट में हूँ, बहुत लोगों ने नीचे के लेवल्स पे बाय किया होगा तो वो ऑलरेडी अच्छे खासे लेवल्स के आसपास बैठे हैं। अब हमारे सिचुएशन के, हमारे लिए अभी क्या सिचुएशन है, हमारे लिए सिचुएशन ये है कि हमको बस ट्रेल करते हुए जाना है, नीचे की तरफ आएगा तो हम एग्जिट कर देंगे। आप यहाँ पर सोचोगे कि फ्रेश पोजीशन बनाना ऊपर के लेवल्स पे लॉजिकल नहीं होता। तो मार्केट जब भी ऊपर जाता है तो उसको डिप लगने दो, तब आपको बाय का प्लान करना पड़ता है, और जब भी नीचे जाता है तो जैसे वो रिट्रेसमेंट लगाएगा तब आपको सेलिंग का प्लान करना होता है। ये बेसिक रूल है, सिर्फ एक्साइटमेंट में आके आपको ट्रेड नहीं करना। तो जो लेवल हमने डिस्कस किए उसके ऊपर आपको फोकस करते हुए काम करना है। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। Thanks for watching, will see you in the next video.